सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सेवा करदे ने जेह्ड़े निष्काम संतो, सतगुरु सुख देंदा उन्हां नूं तमाम संतो। साध संगत जी कहते हैं कि जो निष्काम भाव से सेवा करते हैं सतगुरु उन्हें अनमुल्ली खुशियां देता है, इतनी खुशियां देता है अनगिनत कि जिनकी गिनती ही नहीं की जा सकती है। इसलिए हम सतगुरु के चरणों में यही हर पल अरदास करें कि सच्चे पातशाह सेवा सिमरन सत्संग सत्संग हम निष्काम निरक्षित भाव से करते चले जाएं और आप जी के आशीर्वादों के पात्र बनते चले जाएं। साध संगत जी कहती हैं, एक दिन महर्षि रमन के पास दो धर्म प्रचारक आए। उन्होंने कहा, आप कहते हैं कि आपको प्रभु के दर्शन हो गए हैं, आप हमें भी प्रभु के दर्शन करवाइए। महर्षि तैयार हो गए। वह उन्हें लेकर एक टूटी फूटी झोपड़ी के पास पहुंचे। वहां रखा पानी का बर्तन खाली था। अंदर जमीन पर कुष्ठ रोग से पीड़ित एक बुजुर्ग सोए हुए थे। महर्षि ने दोनों धर्म प्रचारकों से दरवाजे पर ही रुकने को कहा और खुद अंदर चले गए। उन्होंने वहां सफाई की, फिर घड़े में पानी भरा। उसके बाद बुजुर्ग व्यक्ति के कान में प्रभु के नाम का उच्चारण कर उन्हें जगाया। बुजुर्ग के चेहरे पर खुशी और शरीर में फुर्ती नहीं थी। बुजुर्ग के चेहरे पर खुशी और शरीर में फुर्ती नहीं थी। महर्षि ने उनके घाव की मरहम पट्टी की, फिर उन्हें डेली रूटीन की तरह फारिग कराकर डेली रूटीन के सभी कामों से फारिग कराकर प्रसाद दिया। इसके बाद महर्षि ने बुजुर्ग से कहा, आइए प्रभु का ध्यान करें। कुछ देर तक महर्षि और वह बुजुर्ग दोनों ने ही ध्यान किया भगवान का। दोनों धर्म प्रचारक दूर से यह सब देख रहे थे। उनकी उत्सुकता, उनकी जिज्ञासा बढ़ती जा रही थी। उन्हें लग रहा था शायद अब महर्षि कुछ ऐसा चमत्कार करेंगे जिससे प्रभु सबके सामने प्रकट हो जाएंगे। उधर महर्षि और बुजुर्ग दोनों भगवान का ध्यान लगाए बैठे थे। ध्यान समाप्त होने पर महर्षि ने बुजुर्ग से पूछा, क्या आपको प्रभु के दर्शन हुए हैं? बुजुर्ग ने कहा, हाँ, मुझे प्रभु के दर्शन हुए हैं। महर्षि ने पूछा कि वह प्रभु कैसे थे? तो उसने मुस्कुराकर, बुजुर्ग ने मुस्कुराकर कहा, बिल्कुल आप जैसे प्रभु थे। अब बुजुर्ग की बारी थी, उन्होंने पूछा, क्या आपको प्रभु के दर्शन हुए? महर्षि ने कहा, मुझे भी प्रभु के दर्शन हुए। फिर बुजुर्ग ने पूछा कि आपको प्रभु कैसे नजर आ रहे थे? महर्षि बोले कि बिल्कुल आप जैसे मुझे प्रभु नजर आ रहे थे। इसके बाद महर्षि धर्म प्रचारकों की ओर मुड़े और उनसे पूछा, क्या आप लोगों को प्रभु के दर्शन हुए हैं? अब तक दोनों की आंखें खुल गई थी। वे बोले, जी दर्शन हो गए और यह भी पता चला कि प्रभु के द्वार चढ़ना हो, प्रभु के द्वार पर आना हो तो सेवा की सीढ़ी से होकर जाना पड़ता है। अगर हम प्रभु के प्रभु परमात्मा को पाना चाहते हैं तो सबसे पहले हम सेवा करें। सेवा के द्वारा हम प्रभु परमात्मा को पा सकते हैं। भगत अपना मन सतगुरु को सौंप कर निर्लेप भाव से संसार की यात्रा तय करता है। संसार में सुखी होने का रास्ता बताते हुए संतों महात्माओं ने निर्लेप भाव से निर्लेप भाव को अपनाने की प्रेरणा युगों युगों से दी है। गुरसिख के बारे में लिखा है, सेवा करत होए निकामी, तिस को होत प्राप्त स्वामी। जो निर्लेप हो गया, कामनाओं इच्छाओं से ऊपर उठ गया, वह पवित्र हो गया, उसका आचरण शुद्ध हो गया। जिसका आचरण भ्रष्ट हो गया, समझो वह अपने चरित्र से भी गिर गया। भक्ति के रास्ते से भक्ति के रास्ते में पथ भ्रष्ट होने का डर बना ही रहता है, इसलिए भक्त हमेशा जागरूक होकर विचरण करता है। सतगुरु की कृपा से अपावन को भी पावन करने में सक्षम परम पवित्र ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त करता है। ज्ञान की एक चिंगारी भ्रष्ट चिंगा विचारों के सालों के संचित कचरे को जलाकर, कूड़े करकट को जलाकर नष्ट कर देती है। गणिका सदना कसा, गणिका सदना कसाई, सज्जन ठग जैसे कितने ही उदाहरण हैं जहां दुराचारी भी सदाचारी बन गए। यह बदलाव पल दो पल के लिए नहीं बल्कि जीवन भर के लिए हुआ। महात्मा प्रेरणा देते हैं कि आचरण को भ्रष्ट होने से बचाने के लिए सदाचार को अपनाना होगा। सतगुरु के चरणों में झुककर अपनी चालाकी चतुराई को छोड़ना होगा। जो ऐसा करने का संकल्प कर लेता है, सतगुरु की कृपा से उसका संकल्प भी पूर्ण होता है। वह अपना चंचल मन गुरु के हवाले कर देता है। फलस्वरूप उसके सभी काम रास हो जाते हैं। कहा भी है, मन बेचे सतगुरु के पास, तिस सेवक के कारज रास। जब तक गुरु के नहीं हुए तब तक भ्रष्ट ही रहेंगे, तब तक हमारा आचरण मंगलाचरण नहीं बन पाएगा, तब तक हमारे भाव दया, धर्म, सहनशीलता, प्यार, नम्रता, परोपकार, मानवता वाले नहीं बन पाएंगे। इसलिए भगत जन सतगुरु से ज्ञान पाकर उस बात को अपना लेते हैं कि जिससे जीवन सफल होना है। इंसान के पतित आचरण का कारण इंसान का परमात्मा से विमुख होना है। इंसान परमात्मा की जगह माया अर्थात धन संपदा, ऐशो आराम को ज़्यादा अहमियत देता है और चैन सुकून पाना तो दूर, इन्हें खोता चला जाता है। सतगुरु की शरण में आना ही सरल, सहज और सबसे उत्तम उपाय है जीवन में सुख पाने का। अगर हम जीवन में सुख पाना चाहते हैं तो हम सतगुरु की शरण लें, सतगुरु की शरण में आएं। एक बार दिल्ली के एस्कॉर्ट हॉस्पिटल में एक महात्मा को ट्रीटमेंट के लिए रखा गया। एक महात्मा को एस्कॉर्ट हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट के लिए रखा गया, जहां परिवार के लोगों को जाना मना होता था। कहते हैं कि वहां पर उस रूम में जो ट्रीटमेंट रूम होता था, ट्रीट ट्रीटमेंट रूम में पेशेंट, हॉस्पिटल के डॉक्टर्स और नर्सिंग ही होते थे और नर्सिंग और डॉक्टर्स के हवाले ही पेशेंट होता था। घर के फैमिली मेंबर्स पेशेंट के पास नहीं जा सकते थे। कहते हैं उस समय इस महात्मा ने गहराई से उनके सेवा भाव को देखा और इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि दिव्य लोग ही सेवा कर सकते हैं। किसी असहाय पीड़ाग्रस्त पेशेंट को जीवन दान देने के लिए समर्पित भाव में डूबकर सेवा करने वाले धन्य होते हैं। पेशेंट के भोजन, पानी, मेडिसिन से लेकर डेली रूटीन की सभी क्रियाओं के संपादन में वे देवताओं की तरह इंसान को बचाने में जी जान से लगे रहते हैं। शायद इसीलिए हर धर्म में मानव सेवा की प्रेरणा अवश्य दी गई है। गुरुओं, पीरों, पैगंबरों ने अपने आप सेवा करके इंसान को सिखाया कि सेवा कैसे की जाती है। गुरुओं, पीरों, पैगंबरों ने पहले सेवा कर्म खुद किया, फिर औरों को प्रेरणा दी और बताया कि किस तरह सेवा की जाती है। संत समागमों के अवसर पर भी महापुरुषों को सेवा करते हुए देखना एक अद्भुत अनुभव होता है, जहां मान को मिटाकर निष्काम भाव, निष्काम सेवा में भगत तन्मयता से श्रद्धा, लगन, विश्वास, समर्पण के साथ लगे रहते हैं।
जरूरत है सेवा भाव के साथ गंभीरता से शुभ आचरण अपनाने की, ताकि लौकिक जीवन का आनंद लिया जा सके और परलोक भी सुहेला हो सके। हाँ संगत जी, जो आज के विचार हैं ये हमें सेवा की तरफ ही हमारा विशेष ध्यान दिला रहे हैं कि हमने सेवा करनी है तो किस तरह करनी है। हम अगर परमपिता परमात्मा को पाना चाहते हैं तो सेवा की ओर अपना मुख रखें, सेवा की ओर समर्पण भाव रखें, सेवा को हम श्रद्धा समर्पण वाली भावना लेकर करते चले जाएं और सतगुरु से आशीर्वाद लेते चले जाएं। सारे सुख दुनिया दे पा दो साडी झोली विच, फिर भी मिलाई रखना संतां दी टोली विच। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.